इस क्वेश्चन में हमें तीन पॉइंट्स गिवन है एक ट्राइंगल के और हमें एरिया फाइंड करना है ट्राइंगल का। तो एरिया ऑफ अ ट्राइंगल का फॉर्मूला हम कैसे लिखते हैं? हम करते हैं one two three, two three one and three one two. अब ये क्या है? ये फर्स्ट वाले हमारे x हो जाते हैं, तो ये है x1, ये है x2, तो ये है x3, और ये दोनों होते हैं y, तो ये है y2 माइनस y3, इन दोनों के बीच में माइनस आएगा। सिमिलरली यहाँ आएगा y3 माइनस y1 और यहाँ आएगा y1 माइनस y2। अब इन तीनों को हम ऐड करेंगे और ये पूरे के साथ बाहर मल्टीप्लाई होता है वन बाई टू। अब ये हो गया हमारा फॉर्मूला, इसको लिख लेते हैं। अब x1 y1 कैसे लेते हैं हम? फर्स्ट पॉइंट हो जाता है x1 comma y1, second होता है x2 comma y2 और थर्ड पॉइंट होता है x3 comma y3। तो अब इसमें वैल्यू पुट करेंगे तो यह आएगा half into x one minus one point five into y two minus two minus y three four plus x two six into y three four minus y one three plus x three minus three into y one three minus y two which is minus two. तो ये क्या आएगा? Half into one point five into minus two minus four plus six into four minus three plus minus three into यहाँ three minus of minus two है तो ये हो जाएगा प्लस टू। अब ये तो इजीली सॉल्व हो जाएगा, इसको सॉल्व करेंगे तो हमें एरिया मिल जाएगा, इसको लिख लेते हैं। अब यहाँ minus one point five into minus six है, यहाँ सिक्स इंटू वन और यहाँ minus three into three plus two which is five. तो minus into minus plus nine हो जाएगा, minus one point five into minus six which is plus nine. Similarly यहाँ माइनस थ्री इंटू फाइव है तो माइनस फिफ्टीन आएगा, तो ये हो जाएगा half into nine plus six is fifteen minus fifteen. अब हाफ इंटू जीरो आ गया तो हमारा एरिया आ गया जीरो। अब अगर एक ट्राइंगल का एरिया जीरो है मतलब P Q R triangle form नहीं कर रहे हैं, तो हम बोल सकते हैं कि पी क्यू आर कोलीनियर है, मतलब ये एक लाइन में लाई करते हैं, ठीक है। तो दे आर कोलीनियर क्योंकि जीरो आ गया हमारा एरिया।